नमस्कार मैं आसे इस पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में तो बिहार में एकदम एक तरब से भरतियों का इलाइन लगी हुई है जो पद निकाले जा रहे हैं उस पद में भी बढ़ोतरी आपको देखने को मिला है तो इसी करम में बिहार ट्रिपल एससी जो है इसमें जो टेन प्लस टू की जो भरती आई थी ग्यारा हजार संथिंग पद थें तो उन पदों में भी बढ़ोतरी कर दी गई है तो जो लोग फॉर्म नहीं भरे हैं भीया बिहार के लिए वो फॉर्म भर दें 10 प्लस टू जो एससी वाली है बिहार एससी की जो जॉब है आपके 20 पदों 22 पदों पे टोटल आपके यहां पर लिखा है देखिए साब साब यहां पर लिखा गया है इसके वेकेंसी जो थी पहले उसमें बढ़ोतरी कही गई है 22 पदों की कुल 22 पद है मतलब पोस्ट की बात किया जाए तो 22 पद है और 22 पदों में अगर हम बात करें तो 11,098 पद एक तरह से बोला जाए रिक्तियां थी इन रिक्तियों को बढ़ा दिया गया है यहीं पर आप देखोगे तो यहां साब साब बोला गया है पहले इतनी ही वेकेंसी थी लेकिन अब क्या बोला गया आपसे कि प्रकासित 22 पदों के अत्रिक्त सम्मान प्रसासन बिभाग बिहार पटना के माध्यम से माध्यम से इंटरस्तरी पदों के लिए कतिपए विभागों में अधियाचने प्राप्त हुई है प्राप्त अधियाचनों के आलोक में निम्न पदों को जो एडवर्टिजमेंट संख्या 2 बटा 23 है यही वाला दितिये इंटरस्तरीय सयुक्त प्रुतियोगिता परिक्षा में सामिल किया जाता है मतलब और भी पोस्ट जो आपके मिले हैं अधियाचन के तुरू उन्हें भी सामिल किया गया वो कितने पद हैं वो देख लीजिए यहां पर टोटल अगर मैं पद की बात करें यहां पर टोटल पद की बात किया जाए तो एक्स्ट्रा और पद 1100 कित 11,199 पद पहले ये 11,098 थे अब ये पद बढ़ गया है तो देखिए बिहार में एक सुनहरा आउसर सभी युवाओं को मिला है रोजगार के लिए तो जो भी हो चाहे बिहार के हो चाहे बिहार के बाहर के स्टेट के हो आप जेनरल में काउंट क्यों जागे कोई बाधिता नह और इसका स्लेबस भी जनरल है तो जो बच्चे तयारी करना चाहते हैं फॉर्म अभी तक नहीं भरे हो तो लाजट जेट का इंतजार मत करिए फॉर्म आप भर दीजिया और जिन्हें भी तयारी करना है अगर टीम परिक्षा प्लस के साथ जुड़कर तयारी करना चाहते है को चाहते हैं कि उनके लिए एक सेपरेट बैच ले आए जाए तो वो इस वीडियो के कमेंड में जरूर बताइए कि किन है भी बिहार SSC का बैच चाहिए 10 प्लस 2 का आप कमेंड में जरूर करिएगा आप जैसे आपका रुजान होगा उसी एकॉर्डिंग परिक्षा प्लस आपका बिहार SSC 10 प्लस 2 का बैच लेकर आएगी जो भी और सूचना होगा आपको कोई दिक्कत कोई समस्या है इसके eligibility से related आपको वीडियो पढ़ गई है आप परिक्षा प्लस यूटूब चैनल पर जाके वहाँ पर देख सकते हैं जो बच्चे चैनल पे नए हैं चैनल को स सब्सक्राइब कर लें चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद